नमस्कार दोस्तों, नई सोच नई दिशा में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज हम डिस्कस करेंगे TGT Arts Tet जो कि 2019 जून में करवाया गया था, उसका Gk Part-3 आपसे डिस्कस करेंगे। दो पार्ट्स के बना चुका हूँ, अगर किसी भी पर्सन ने वो नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके भी देख सकते हैं। ये जितने भी क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं आपके आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें। जो नए हैं वो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट उन्हें समय समय पर मिलती रहे। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा पहला क्वेश्चन, भोपाल गैस त्रासदी में कौन सी गैस का रिसाव हुआ था? तो ये क्वेश्चन कई बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। जो भोपाल गैस त्रासदी कौन सी गैस से इसका रिसाव हुआ था उसके बारे में आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है। अगर आपको कई बार एग्जाम में डेट पूछ ली जाती है कि जो भोपाल गैस त्रासदी जो एक दुर्घटना हुई थी वो कब हुई थी, तो डेट भी आपको याद होनी चाहिए। तो 3 दिसंबर 1984 में ये दुर्घटना हुई थी, गैस रिसाव हुआ था। अगर आपको कंपनी का नाम पूछा जाए कि कंपनी कौन थी, तो उस कंपनी का नाम था यूनियन, यूनियन कार्बाइड नामक एक कंपनी थी। इसमें 3 दिसंबर 1984 में भोपाल गैस त्रासदी में एक गैस का रिसाव हुआ था। उस गैस का नाम क्या है, तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो C option is right, methyl isocyanate. अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि लगभग इसमें इस गैस के कारण कितने लोगों की मृत्यु हुई थी, तो 15,000 से अधिक लोगों की इसमें मृत्यु हुई थी। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि ये कब हुई थी, तो 3 दिसंबर 1984 में ये दुर्घटना हुई थी। अगर स्थान पूछा जाए तो भोपाल में ये दुर्घटना हुई थी और इस गैस का रिसाव हुआ था। सी, तो C option is right, methyl isocyanate. ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, पद्मावत का लेखक कौन है? तो इसमें से आपको बताना है कि जो पद्मावत का लेखक कौन है। चार ऑप्शन आपको दिए हैं। तब तक मैं आपको बता दूं कि विष्णु शर्मा के द्वारा जो पंचतंत्र थे उसके लेखक कौन थे? पंचतंत्र के लेखक थे आपके विष्णु शर्मा। विष्णु शर्मा। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि गीत गोविंद के लेखक कौन थे, गीत गोविंद के लेखक कौन थे, गीत गोविंद के लेखक कौन थे, तो वो थे जयदेव। अगर रामचरितमानस विनय पत्रिका ये किसके द्वारा लिखे गए हैं, तो ये लिखे गए हैं तुलसीदास। कौन कौन सी? रामचरितमानस विनय पत्रिका एंड रामचरितमानस, ये किसके द्वारा लिखे गए हैं? तुलसीदास के द्वारा लिखे गए। तो ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेंगे, चाहे आपका टीजीटी टेट हो, चाहे जेबीटी शास्त्री एलटी, कोई भी हिमाचल का एग्जाम हो, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर जो बीजक है वो किसके द्वारा लिखी गई है? वो कबीरदास के द्वारा लिखे गए बीजक। अगर कई बार आपको महादेवी से रिलेटेड भी आ जाता है कि महादेवी के द्वारा कौन से ग्रंथ लिखे गए हैं, उसका लेखक कौन है, उसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। तो यामा एंड निहारिका, निहारिका एंड नीरजा, ये महादेवी वर्मा के द्वारा लिखे गए हैं। तो पद्मावत का लेखक कौन है? तो डी ऑप्शन राइट जायसी। तो आशा करता हूँ कि जितने भी क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं आपके आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें, स्किप न करें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, कश्मीर भारत का अंग कब बना था? कश्मीर भारत का अंग कब बना था? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। चार ऑप्शन आपको दिए हैं, तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आपके टीजीटी टेट में, तो ध्यान से देखें। तो डी ऑप्शन राइट, छब्बीस अक्टूबर 1947 में कश्मीर भारत का अंग बना था। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो इसमें से आपको बताना है कि जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी, तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? चार ऑप्शन आपको दिए हैं, ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं। तो भारत में प्रथम महिला कौन थी, उसके क्या कार्य थे, कब आए थे, ऐसे क्वेश्चन भी आपके हर एग्जाम में बनेंगे। तो A option right Junko Tabei. अगर बछेंद्री पाल की बात करें तो ये कौन थी? ये एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाली, एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाली भारत की पहली महिला थी बछेंद्री पाल। अगर बात करें संतोष यादव, तो संतोष यादव कौन थी? संतोष यादव एवरेस्ट की चोटी पर लगातार दो बार चढ़ने वाली भारत की पहली महिला थी। एवरेस्ट की चोटी पर बछेंद्री पाल लगातार एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ने वाली पहली महिला थी। अगर आपको जो ऐसी कौन सी पहली भारतीय महिला थी जिसको नोबेल पुरस्कार दिया गया था, फर्स्ट महिला कौन थी जिसको नोबेल पुरस्कार दिया गया था, बताएं। देखते हैं आप कितनी तैयारी कर रहे हैं। फर्स्ट महिला कौन थी जिसे नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो उसका नाम था मदर टेरेसा।
मदर टेरेसा उनका नाम था, वे पहली महिला थी जिन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था। और आपके एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन भी बन सकते हैं कि मिस यूनिवर्स बनने वाली भारत की पहली महिला कौन थी? मिस यूनिवर्स, मिस यूनिवर्स बनने वाली फर्स्ट महिला कौन थी भारत की? बताएं, मिस यूनिवर्स बनने वाली फर्स्ट महिला कौन थी भारत की? तो उनका नाम था सुष्मिता सेन, सुष्मिता सेन। नेक्स्ट बात करें, मिस वर्ल्ड बनने वाली भारत की पहली महिला कौन थी? मिस वर्ल्ड बनने वाली भारत की पहली महिला कौन थी? मिस वर्ल्ड बनने वाली भारत की पहला, पहली महिला कौन थी बताएं? तो उनका नाम था कुमारी रीता फारिया। तो इतने सारे मैंने आपको बता दिए, तो आप आने वाले जितने भी आपके एग्जाम होंगे तो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी, प्रधानमंत्री कौन थी, ऐसी नॉलेज भी आपको होनी चाहिए। तो A option right Junko Tabei Mount Everest पर चढ़ने वाली पहली महिला थी। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष लोक चुनाव प्रथम बार पूर्णतः ईवीएम से करवाए गए थे? ईवीएम से करवाए गए थे। तो मैं आपको बता दूं कि ईवीएम से जो पहली बार इसका प्रयोग कब हुआ था, ऐसे क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो अगर 1998 में पहली बार ईवीएम का प्रयोग किया गया था और 3 स्टेट में इसके द्वारा ईवीएम का यूज़ किया गया था। कौन से देश वो स्टेट थी? राजस्थान, एमपी एंड दिल्ली, ये 3 स्टेट थी, वहाँ पे ईवीएम का प्रयोग किया गया था पहली बार 1998 में। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि लोकसभा चुनाव प्रथम बार पूर्णतः ईवीएम से कब करवाए गए थे, तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है, तो ए ऑप्शन राइट 2004 में वो करवाए गए थे। अगर आपको स्टेट पूछी जाए कि लोक चुनाव प्रथम बार पूर्णतः ईवीएम से किस राज्य में करवाए गए थे, इसका यूज़ कब किया गया था, तो गोवा में ईवीएम का पहली बार प्रयोग किया गया था और पूरे भारत में इसे 2004 में लागू कर दिया गया था ईवीएम को। ईवीएम के द्वारा विधानसभा के चुनाव करवाए गए थे 2004 में और प्रथम बार इसका यूज़ हुआ था 1998 में। तो ऐसे क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछ सकते हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, पीसी कल्चर संबंधित है, तो इसमें से आपको बताना है कि जो पीसी कल्चर है वो किससे संबंधित है। तब तक मैं आपको बता दूं कि सेरी कल्चर किससे संबंधित है। जो सेरी कल्चर है वो किससे संबंधित है? सेरी कल्चर तो वो आपके रेशम कीट से, रेशम कीट से संबंधित है। नेक्स्ट बात करें एपीकल्चर किससे संबंधित है? एपीकल्चर किससे संबंधित है? तो एपीकल्चर आपका मधुमक्खी पालन से। एपीकल्चर किससे संबंधित है? वो आपका मधुमक्खी पालन से, मधुमक्खी पालन से। नेक्स्ट बात करें पीसी कल्चर किससे संबंधित है? तो पीसी कल्चर आपका मत्स्य पालन से, ए ऑप्शन is right. अगर और बात करें तो बीटी कल्चर किससे संबंधित है? बीटी कल्चर, बीटी कल्चर आ गया आपका अंगूर उत्पादन से संबंधित है। तो ऐसे क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में बनेंगे, तो ध्यान से देखें। ये जितने भी आपकी कृषि से संबंधित कल्चर और क्रांतियाँ थी वो आपको मैं इसके माध्यम से, यूट्यूब चैनल के माध्यम से पहले भी करवा चुका हूँ। अगर वो वीडियो नहीं देखी आप तो प्लेलिस्ट में जाके भी देख सकते हैं, और आज पाँच छः मैंने आपको बता भी दी इस चैनल के माध्यम से। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे ऊंचा जल प्रपात कौन सा है? तो इसमें से आपको बताना कि विश्व का सबसे ऊंचा जल प्रपात कौन सा है। तब तक हम बात करें जो ऊंचा जल प्रपात है, अगर इसके बारे में बात करें, अगर आपको एग्जाम में हाइट पूछी जाए तो सबसे पहले तो आप मुझे इसका राइट आंसर बताएं, विश्व का सबसे ऊंचा जल प्रपात कौन सा है? तो C option is right, Angel जलप्रपात। अगर आपको इसकी एग्जाम में हाइट पूछी जाए तो इसकी हाइट कितनी है? नौ सौ उनासी वर्ग किलोमीटर इसकी हाइट है। अगर आपको एग्जाम में पूछी जाए कि ये जो एंजल जलप्रपात है वे कौन से पठार में स्थित है, तो कई बार आपके टीजीटी कमीशन में पठार भी पूछ लिया जाता है, तो उस पठार का नाम है गुयाना। जो एंजल प्रपात जलप्रपात है वो किस पठार में स्थित है? गुयाना। अगर आपको इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि जो एंजल जलप्रपात है वो किस नदी के किनारे बसा हुआ है, जो एंजल जलप्रपात है, जो एंजल जलप्रपात है वो किस नदी के किनारे बसा हुआ है, तो कैरो नदी आप बता सकते हैं, कैरो नदी के किनारे बसा हुआ है एंजल जलप्रपात। अगर आपको नियाग्रा जलप्रपात किस नदी के किनारे बसा हुआ है तो उसके बारे में भी पता होना चाहिए, तो ये बसा है सेंट लॉरेंस नदी के किनारे बसा हुआ है। नेक्स्ट बात करें जोग जलप्रपात, तो ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ये बसा हुआ है शरावती नदी के किनारे बसा हुआ है। तो ऐसे क्वेश्चन आपके टीजीटी कमीशन में जरूर बनेंगे, तो वीडियो को ध्यान से देखें और अंत तक देखें। ये शरावती नदी के किनारे बसा हुआ है और इसे किस नाम से भी जाना जाता है? इसे महात्मा गांधी जलप्रपात भी कहते हैं। किसे कहते हैं? जोग जलप्रपात को महात्मा गांधी भी कहते हैं। और ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है? शरावती। अगर एंजल किस नदी के किनारे बसा हुआ है? कैरो नदी। तो वीडियो को ध्यान से देखें और ध्यान से सुने।
इस चैनल के माध्यम से आपको बताया जा रहा है। और नियाग्रा किस नदी के किनारे बसा हुआ है? सेंट लॉरेंस। इसकी हाइट पूछी जाए एंजल की नौ सौ उनासी इसकी हाइट है। अगर कौन से पठार में बसा हुआ है तो गु गुयाना पठार में ये बसा हुआ है। तो ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर बनेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, सलाल जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताना है। सलाल जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो A option right, Jammu Kashmir में। तो परियोजनाओं से जितने भी आपके क्वेश्चन बन रहे हैं आप आने वाले एग्जाम के लिए अच्छे से पढ़ लें और इस चैनल के माध्यम से आपको करवाए भी जा रहे हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, सुंदरबन डेल्टा का आकार कैसा है? तो इसमें से आपको बताना है कि जो सुंदरबन डेल्टा है उसका आकार कैसा है। कई बार आपको एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है कि जो सुंदरबन डेल्टा है उसमें किस तरह के वन पाए जाते हैं, सुंदरबन डेल्टा में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं, सुंदरबन डेल्टा में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं, बताए जरा आप मुझे कि किस तरह के वन पाए जाते हैं। देखते हैं आप कितनी तैयारी कर रहे हैं। जो सुंदरबन डेल्टा है उसमें किस तरह के वन पाए जाते हैं? तो वो पाए जाते हैं मैंग्रोव, मैंग्रोव वन पाए जाते हैं। तो आप मुझे ये बताएं सुंदरबन डेल्टा का आकार कैसा है? तो ए ऑप्शन is right, त्रिभुजाकार इसका आकार है और इसमें कौन से वन पाए जाते हैं? मैंग्रोव वन पाए जाते हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे छोटा राज्य क्षेत्रफल अनुसार कौन सा है? भारत का सबसे छोटा राज्य क्षेत्रफल अनुसार कौन सा है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताना है। तो A option is right, Goa. आप मुझे ये बताइए भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन है क्षेत्रफल के अनुसार, जल्दी बताएं। देखते हैं आप कितनी तैयारी कर रहे हैं आने वाले एग्जाम के लिए। छोटा राज्य आपका गोवा। और आप मुझे ये बताएं बड़ा बड़ा राज्य कौन है भारत का? ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का मैनचेस्टर किस शहर को कहा जाता है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। भारत का मैनचेस्टर शहर किस किसको कहा जाता है? जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका राइट आंसर होगा अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर शहर कहा जाता है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा में कितने सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं? तो इस क्वेश्चन को हम कई बार इस चैनल के माध्यम से डिस्कस कर चुके हैं, तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं।
राज्यसभा में कितने सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं? तो सी ऑप्शन राइट, बारह सदस्य राज्यसभा में मनोनीत किए जाते हैं। किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि राज्यसभा का गठन कौन से आर्टिकल में होता है तो 80 आप बता सकते हैं। इसका कार्यकाल छः साल का होता है और जो एक तिहाई सदस्य दो साल के बाद चेंज हो जाते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? यहाँ से थोड़ी सी मिस एक हो गई है। भारत में पिछली बार जनगणना कब हुई थी? यहाँ पे आएगा पिछली बार, तो यहाँ पे आप पिछली बार जनगणना कब हुई थी, इसे आप मिस्टेक हो गया टाइप करने में। तो भारत में पिछली बार लास्ट बार जनगणना कब हुई थी, तो जल्दी से बताएं। भारत में पिछली बार जनगणना कब हुई थी? अगर जनगणना के बारे में बात करें तो आप मुझे ये बताएं कि जो जनगणना की शुरुआत हुई थी वो किस देश के द्वारा की गई थी? जनगणना की शुरुआत किस देश के द्वारा की गई थी, आप मुझे बताएं। देखते हैं आप कितने डीपली पढ़ रहे हैं आने वाले एग्जाम के लिए। अगर जनगणना की शुरुआत किस देश से हुई थी तो वो हुई थी अमेरिका से। कब हुई थी? 1790 ईस्वी में अमेरिका से जनगणना की शुरुआत हुई थी। और भारत में पहली बार जन पिछली बार जनगणना कब हुई थी, एक आपको ये क्वेश्चन पूछा गया है। अगर थोड़ी सी इसके बारे में विस्तार से चर्चा करें तो जनगणना की शुरुआत भारत में कब हुई थी? अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। किसके काल में हुई थी? लॉर्ड मेयो। लॉर्ड मेयो के काल में भारत में पहली बार जनगणना हुई थी। और भारत में रेगुलर नियमित जनगणना कब हुई थी, बताएं जरा आप मुझे। भारत में रेगुलर जनगणना कब हुई थी, नियमित रूप से जनगणना कब शुरू कर दी गई थी भारत में? तो अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। किसके काल में? लॉर्ड रिपन के काल में ये जनगणना हुई थी। अगर बात करें तो स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना कब हुई थी? स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना कब हुई थी? ऐसे क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जाएं जा सकते हैं। किसी भी टॉपिक को पढ़ने से पहले उसे अच्छे ढंग से पढ़ो कि किस तरह से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो भारत में स्वतंत्र स्वतंत्रता की पहली बार जनगणना कब हुई थी? तो वो हुई थी 1951 में। उस समय उसके अध्यक्ष कौन थे, आयुक्त कौन थे, उसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। 1951 में स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना हुई थी और उसके आयुक्त थे आर ए गोपाल, गोपाला शर्मा। तो इसके द्वारा 1951 में पहली बार जनगणना करवाई गई थी। और शुरुआत कब हुई थी? अठारह सौ बहत्तर में शुरुआत हुई थी लॉर्ड मे के कार्यकाल में। तो इतने सारे मैंने आपको क्वेश्चन बता दिए। आशा करता हूँ कि आने वाले एग्जाम में अगर आपसे इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएं तो आप गलत नहीं कर पाएंगे। तो इसकी जो पिछली बार जनगणना हुई थी वो 2001 में हुई थी और जनगणना कितने साल के बाद होती है? 10 साल के बाद। तो इसे भी आप याद रखें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, किस योजना के अंतर्गत भारत में संविधान सभा बनाई गई थी? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताना आपको। किस योजना के अंतर्गत भारत में संविधान सभा बनाई गई थी? तो बी ऑप्शन is right, मंत्रिमंडल मिशन योजना। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, अमन और बोरो किस फसल की किस्में हैं? अमन और बोरो किस किस्म की फसलें हैं? तो मैंने आपको पहले भी, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, अमन और बोरो किस फसल की किस्म है? तो इसमें से आपको बताना है अमन और बोरो किस फसल की किस्म है। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं, अमन और बोरो किस फसल की किस्म है? तो ए ऑप्शन राइट, चावल। तो जितनी भी आपकी फसलें हैं, रबी की फसल कब बोई जाती है, खरीफ की फसल कब बोई जाती है, उसके बारे में हम विस्तार से चर्चा कर चुके हैं। अगर वो वाली वीडियो आपने नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं। तो कल मैंने आपको बताया थी कि जितने भी हमारे भारत के नेशनल पार्क हैं उसके बारे में हम एंड से डिस्कस करेंगे। लास्ट में जब हमारी वीडियो ख़त्म हो जाएगी तो उसमें हम रिवीजन करेंगे, ताकि जितने भी आपके भारत के नेशनल पार्क हैं वो एग्जाम में पूछे जाएं तो वो गलत ना हो। तो कल हमने झारखंड में कितने थे? तीन। कौन कौन से वो भी आपको मैंने बताए थे। पहला आ गया आपका पलामू, सेकंड आ गया आपका दालमा, थर्ड आ गया आपका हजारीबाग। तो कितने नेशनल पार्क हैं झारखंड में? तीन। नाम भी बता दिए, तीन, पलामू, दालमा, हजारीबाग। और आज हम बात करेंगे बिहार और गुजरात की। बिहार और गुजरात की बात करेंगे। इस बिहार में कितने हैं? एक। अगर नाम पूछा जाए तो नाम आपको याद होना चाहिए, कैमूर। बिहार में एक नेशनल पार्क है कैमूर, उसका नाम है कैमूर। और वहाँ से वहाँ पर कौन सी प्रजातियाँ पाई जाती हैं? बाघ। यहाँ पे लिखने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है। बाघ, नीलगाय, घड़ियाल, सांबर एंड तेनुआ। और गुजरात की बात करें तो गुजरात में सिर्फ दो ही नेशनल पार्क हैं, उनका नाम है गिर राष्ट्रीय उद्यान एंड नल सरोवर अभ्यारण्य। तो दो नेशनल पार्क हैं। झारखंड में तीन है, बिहार में एक है, गुजरात में दो है। तो नाम भी बता दिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको ऐसे ही मिलती रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।